अल्य रोहीम, Assalamu alaikum student, class 1, table content online with computers, unit number 2, parts of a computer This is your book title, lecture number 4, अब हम reading start करेंगे कि parts of a computer, कि computer के जो parts हैं, वो कौन कों से parts हैं, वो कितने parts हैं, और क्या parts जो हैं, वो क्या क्या काम करते हैं now let us start our reading our body is like a machine कि हमारी body जो है वो भी एक machine है ठीक है like a machine के machine की तरह है different parts do different work we use कह रहे हैं कि different body के parts है वो different work करते हैं ठीक है we use hands to pick up things कि हम अपने hands को use करते हैं चीजों को pick करने के लिए चीजों को उठाने के लिए legs to walk and run legs से हम क्या करते हैं walk करते हैं और run भागते हैं walk करते हैं eyes to see things हम eyes से क्या करते हैं चीजों को देखते हैं see करते हैं brain to think brain से हम सोचते हैं अपने दमाग से हम क्या करते हैं सोचते हैं अब देख रहे हैं हैंड से क्या कर रहे हैं चीजें पिक कर रहा है लेक से वोक कर रहा है आइस से क्या कर रहा है और ब्रेन से क्या कर रहे हैं हम थिंग कर रहे हैं तो अब किया रहे हैं कि जो हमारे parts है computer के, वो कैसे काम करते हैं, body के तो हमारे parts human body है, उसके parts जो है, वो different काम करते हैं, computer के जो parts है, वो किस तरह काम करें, similarly a computer also has different parts, किया रहे हैं, कि बिलकुल ही वैसे जैसे कि हमारी body के different parts है, computer के भी different parts है, different parts do different work, different parts जो है, वो different काम करते है, there are 4 main parts अब computer के main parts 4 हैं तो अधर पार्ट भी इसके साथ आटाच कर सकते हैं ऑफ और computer name के name के साथ क्या है monitor cpu keyboard and mouse नीजे आपको picture नजर आ पर चाहरी होगी यह है आपके पास monitor keyboard CPU and mouse monitor monitor क्या काम करता है monitor किस तरह दिखाए देता है monitor क्या जो function से भो perform करता है आप मॉनीटर looks like a tv कि मुनीटर किस की तरह दिखाए देदे हैं हमें किस की तरह हैं similar tv की तरह है you can see pictures alphabet numbers on a monitor screen कि आप क्या करते हैं you can see pictures हम इसमें pictures देखते हैं तसवीर देखते हैं alphabets यानि ABC जो आप देख रहे होते हैं नमबर्स यानि काउंटिंग वान टू तू त्री एंग ओना कंप्यूटर मोनीचर स्क्रीन पर यह चीज़ें आप लोग देख रहे होते हैं ठीक है इस पर हमें दिखाई देता है CPU Central Processing Unit कि यह क्या है एक Central Processing Unit है CPU is the brain of a computer CPU क्या है यह ब्रेन है computer का computer things with its CPU कि जैसे हम अपने brain से सोचते हैं ठीक है यह भी CPU से computer चोह है CPU से think करता है यह इसका brain है keyboard keyboard has small buttons और कि कीबोर्ड में क्या होते है small buttons होते है it these are called keys ठीक है इसमें क्या होता है these are called keys कि सारी क्या का जाता है जो buttons होते हैं इसमें small buttons इनको keys का जाता है it has alphabet keys number keys and special keys इसमें alphabet keys है special keys है और number keys है with keys you can type alphabets and numbers के आप क्या कर सकते है आप numbers और alphabet इसमें type कर सकते है there is a keyboard given below अब आपके पास यह कह रहे हैं कि हमने आपको निशे कीबोर्ड दे दिया है color the keys which have letters of your name अब कह रहे हैं कि आपने in keys में अपने name के letter को color करना है जिसे for example अली है तो आप a, l and i पे आप color करेंगे also write your name on the monitor और आपने monitor screen पे भी लिखना है अब यह आपको एक example वो दे रहा है कि किस तरह आप type करते हैं और किस तरह आपकी monitor screen पे आता है आप typing जब कर रहे हों अगर आपकी घर में computer तो सबके घर में होता है तो आप अगर इसको practically आप करें computer on करें आप उसमें जाएं किसी program पे जाकर आप अली लिखें या अपना name के letter type करें कुछ भी या वर्ड या कुछ लिख रहे हैं तो आप जब type करेंगे तो आपके monitor screen पे वो शो होता है माउस अब माउस किस तरह काम करता है this is a computer mouse कि यह क्या है computer mouse है it has a long wire attached to it कि इसके साथ एक long wire होती है तार होती है जिसको हम computer के साथ CPU के साथ attach करते है ठीक है it help to point things on a computer monitor क्या है कि इसके साथ हम computer की monitor screen पे यह हम चीजों को हम point out करते है things so क्या करते है हम point out करते है अब आपका homework है unit number two parts of a computer page number 13 to 15 आपने reading करनी है इसी page की जो भी हमने learn किया है कि computer के कितने parts है इस सबको आपने read करना है